बहादर चंद दसमें गोविन सेंग गुरू नमो जर्ने अर बिंद जिसमें अमरत ग्यान है मानक भगत गुरू गुरंथ साहिब उदद बंदों कारेन कहां बुद्ध्द प्रवत अच्छ हमारी बरन सकाय महमाजो तेहारी हम ना सकत कार सिफत तुमारी आप ले हो तुम कथा सुल्हारी हम ना सकत कार सिफत तुम्हारी आप ले हो तुम कथा सुल्हारी वाहि गुर्जी का खार सा वाहि गुर्जी की पते सद्गुरु ग्रीब नौार सचे पाथ्षा जी नौार जी सास संगर जी आप जी सत्गुरंदी पावन हजुरी चुस्बाए मान हो करके साथ गुरुभ मारा इसाइब सिरी कलगी तर पिता जीदा पावनिते आसर उनका रहे हो जदों सचे पाद्शा जीने विख्या द्याल चंद बिजडवाडिया मारो मार करता मैदाने जंग विच आनित्रिया है पिर पाल चंद कटोचिया उदे नार है और बहुत सारे सूर्व पिराना नुक्सान कर रहा है ता मार ए बबर शेदी तरह गर जेहन राजा पीम चंदी बेंती मन के सारी जंग दी कमान आब समाड लई है और सचे पाद्शा माराज जी ने द्याल चंद बिजडवाडिये नू इको गुवी दे नार ते संसार तो पार बुलाया है द्याल च आंदर का तो चीए अते अलफ खान दी हांजडी खौशियो दे हांसले पस्तो गए ने कोज़ का हांसला करके लड़ते रहे हैं और अंदरों पह पी तो चुक्के हां स्री गुरु गोवन सिंसावदा प्रवाव ऐसा है वो कथा महा कवी पाई संतोक सिंगी लिख रहे है प् किये साथ नाम सिरी वाहे गुरु साहिब जी खौशिक हांसला कारके दुश्मन सामने खड़े रहे सिरी गुरु गोवन सिंग साहिब जी नु वेख के अंदरों हांसले पस्तो चुके सान पर बारों अपना हांसला वखारे सान को गर्जे शिरान शेरी दसमें पाधशा जो रंग दे जंग दे मदान दे बबर शेयर हां उना ने अपनी बंदूक जे दे नश धियाल जाद वजड़ वालिये नुं मारे सी वापस सेवादार नु फड़ा दिती है ते आप बबर शेर तरां गर्जे हांन अब मारा इने ब और दुश्मन दे सामने जंग दे जितन दी आस लेके गर्जेहान बड़ी फुर्ती दे नाल पत्थे दे विच्चों और तिक्षा तीर कट के वारा सचे पादशा जी ने नाग कोबरा काड़ा नाग छड़िया है और चले चाड़ के कना ताइं खेच खेच के बड़े गुसे नाड भी रास नाड मारा तीर छड़ दे हान केंदे गुरू मारा सचे पादशा जी दी कमान विच्चों तीर चल के शूंक दे होए दुश्मन वाल जा रहे हान जिसनु वेख के द्याल चंद बिजट वाड़िये दी अलफ खान दी फाँज पैपीत हो गई है शत्रू आंदे दाल दे वेच बड़ा पहारी रोड़ा मच गया है पैपीत हो गई हन डर गई हन वेरी ते दर दर वेख दे अन कोई सहारा नहीं नजर आउंदा पहाड़िया नूं अपर तीर सद्गुर निकास फिर सद्गुरू जी ने पत्थे विच्चों दूसरा तीर कड़े आ है मारा ने कमान दे चले चाड़ के कना दाई खिच या है चरड़ चरड़ कर दे कमान विच्चों तीर नी बर्खा शुरू होई है केंदे शाड़ शाड़ कर दे तीर जांदे है ते बीर बड़ा रहे हैं तीरा तो मार खाके मारा है वेरी नूं तक तक के खिच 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 शाती तीर मार दे हान केंदे पह पीत हो के इस दुश्मना दे सरीर कंब दे हान कंबड़ियां छिड़ गई हान नाड बड़ी फुर्ती दे नार। मारी तीर चलांदे हान। जिना दे स्रीर तीर लग दे सार पार लंग जांदे हान। मारा दे सूर में कना दे खिच खिच बाण चटदे हान। कहने दे मा चलो तीर चल दे हान, भार लग जान दे हान, कहने दे सुर में कोड़ियां तो तुड़ा मत तुड़ा म करके दिख दे Hai Hai करदे हान इस तरह सजे हाथ नाड माराजी ने चार तीर चलाए हान वेरियां दी भौजवज बड़े गुसे नाड मारे हान फिर खबे हाथ नाड भी तेन तीर चलाण लगे हान साथ गुरु से चे पात्षा जी जो माराज विद्या दे परवीन हान एक असा माराज जी ने अपनी पावन बाणी से बचितर नाड को बेच भी लिखी है कि ऐसी पहला बंदूक दे नाड बिजडवाली ये ड्याल चंदनू मारे हा ते फिर असी अपने कमान तो साथ तीर चलाए चार सजे हाथ नाड चलाए तेन खबे नाड चलाए इस तरह माराज सचे पाथशा एको एको तीर नाड सतां सतां अठां अठां दसां दसां दे स्रीर विन सुट दे हान चैदो माराज सचे पजी तीर चलाए ते हान वैरिया ते आंग पंग करसुट दे हान और कहने चेरा लालो लाल होया बीरासे नाड रंगे होया कल गी तरपाथशा जी महराज कहने वैरी ती पावज जे समने बबर शेर तरां गर्ज के जई हान कल गी तर जी मारा इदा कोड़ा तरती ते पैर नी लांदा बड़ी चंचलता दे नाड़ दोड़दा है बड़ा पारी हला करके तुम ताम बचा रहे हान कैने दुश्मन वो अराम नी लेन दिता टिकन दिता ते जड़ी हो लकट दी वाड करी हो इसी अलब खाने पहाड दी चोटी होते उते जा पहुंचे हान दुश्मन दे दल दा होंसला तोड देता है कलगी तर पादशा दे तीराने ते हुन पचके वैरी उस वाड दे वेच वड़ गए हान खबे हाथ नाड मारेने तीर तेन तीर चलाए हन अराजा पीम चांद कलगी तर पादशा दी मदद लेंके साथगुरु जी दी बक्षिश लेंके आपने जोद्यानु बंगार रहाभी छेती करो रड के आपना दौन दा किला फटे कर लेए सूर में आने मारे दसमें पाशा दी फाज हो ते पीम चांद दी फाज नाड पिर्थी चांद दी ते राम सिंग दी फाज कठी है दूजे पास से करपाल चंद कटोची है दे आल चंद बिजडवारी है दे अलफ खांदी फाज कठी है ए दो दनाना मकाबला नदाउन दे मदान वेच हो रहा है कोड़यानु मोरा तन चांद होए सूर में उपर जा चड़े हान मार लो मार लो कर दे सूर में उम्ड के आप है हन पहाड दे सूर में बाई तार दे राजपूत राज़े आपस चे लड़ रहे हन दूजे पास से करपाल चंद कटोची है कांगड़े दा राजा अपने फाज दे पैर हिल दे वेख रहा है वो दी फाज पिशानों हट रही है वड़ रही है उस किले दे वे जड़ा लकड़ दा बनाया होया है बहुत बड़ा सूर माद्याल चंद बिजड़ वाड़िया मार रहा गया हून कौन गुरू दा मकाबला करेगा गुरू गोविन सिंग सेफ जी दे तीरा दा परताप किसे गोड़ चल लेया नहीं जा रहा है केंदे खेद दी वाड़ चड़ के मैदाने जंग पिच्चों सूर में सहजे सहजे लड़ते जा रहे हान जड़ा लकड़ा किला उच्छी थांदे बनेया होया है ओदे विज जा परवेश कीता है पाज के वाड़ गए हन द्याल चंदी फाउच दे शिपाई अलफ खान दी पी फाउच दे शिपाई एकाई सूर में बार खलों दे हान केंदे बार आई दा परताब वे केंदे पैर हेल गए न ते ओ अंदर जा वड़े हन एक बार कड़ा कर जोत तो भंग एक वारी काड़ काड़ गुंदुका चलिया हन गोड़ियां लगके सरीरा दे अंग पंग हो रहे हन काटे किरबान काटे शरीर कलवारा काटके सरीर वड़़ड सुटे हन पाटे उमांग लख जीद दीर जो दे आनू आपनी जेत दा होंसला हो गया जदो दसमें पारशाह महराज आप मैदान ने जंग बे जागे ने केंदे सामने जंग दे मदान दे वे जसूर में लड़ रहे हन केंदे लाशा ते लाशा चड़ गया लोथ पोथना हो गई है पाटे ते गिदड मास खा रहे हन बहुत सारी आगितना अकाश उड़ दिया पिर दिया हन ते मास दिया चुझा परपर के बोटिया खान दिया हन आचिटिया चीला ते काड़ कां ते रोड़ा पा रहे हन ते कुटे जड़े हन बड़ी प्यान के शकल दे वेच आखे मास खान दे हन ते कुटे जड़िया जोगनिया हन सास संगजी खपर परपर के लओ दे पिंदिया हन नच्दिया फिर दिया ने और गीत गांदिया ने बहुत सारे गीत गांदिया ने केंदे नेड़ा करके फोज नू तका दे के पजा दिता है बड़े बड़े सूर में लड़के हटके हन पिछे चारे पास्यों वेरी नू केर केर के गोड़िया दे तीना दा मी बराबरा के और के दे धूर में दोड़ दोड़ के वार कर दे हन और वेरी नू ड़ा रहे नेक दूजी नू दुश्मन नू मार मार कर दे शहस्तरा दा वार कर दे ने जिड़ा समने अड़ा उनू टार दे मार दे ने माराई दसमें पादशा ने सतां तीरा नारी जंग जेत लेया अठमां तीर चलाना नहीं पया सत बाण चलाए ने माराई सचे पादशा जी ने उना सतां बाणा दे नारी मोर्चा फटे कर लिया है दुश्मन नू सतां तीरा नारी प्राजड़ पा देती है ते उन्हा नू बाढ़ दे विज़ ताक देता है आज जिते कोई बाढ़ खलोता सी कट गड़ी बिखें गड़ी उताल ओ छड़ के अपने मोर्चे लकड दे किले जी जावड़े ने बार नहीं खलो सके जादों बेख्या है के दोड़ दोड़ के सारे वारो वारी उस वाड़ दे विच बड़ी जान दे हाना और रहे ओज अरतारतार और ओथों बालते नार मुकाबला करन लगे हाना केंदे फिर उचे बुंगया तो गोड़ीया चलानिया शुरू कीती हाना किरपाल चांद कटोचिया लीन केर किरपाल चांद कटोचिया नू सूर में ने वस वाड़ दे च केर ले आ है चारे पासें कुन पहो जुद कुरुधत कराल फिर बड़ा कुरुद बड़ा प्यानक जुद होया है किरपाल चांद कटोचिया ने वेख्या भी असी ता दुश्मना दे केरे चा आ गए हां ता दो सुपाट आपने नीन रोक ता उन्हे अपने जो दे अनू रोकिया है केहें दे हुन साड़ी अप हार होवें अब गए हार हुन सी हार जावांगे क्योंके हुन साड़ा जोर नहीं पवेगा मान वेच सारे डार गए ने वीजे बार निकडांगे दे मारे जावांगे इस तरह सिरीकुर गोवेंद सिंग साफ जी ने नदाउन दा जांग जेत लिया है तो माँ पास याँ दे सूर में अनु इस गल्दा पता लग्या है वी सिरीगुर गोबन सिंग साफ जी वर्गा सूर मा उना वर्गा जंगी जोदा कोई नहीं है ए ऐसे सूर में हान डर ना दी चीज ना दे कोड़ों भी नहीं लंगी पैत गाहु को देत नह ने पैमानत आन के पैत उ रहत निर पैसूर में हान के दे दुश्मन नो मदान जंग जो पाजट पान वारे हान तीरा दी मी वरसान वारे हान जिमें पॉंटे साफ दा जंग पहला जिते हैं सी ना वंगा अनी दा जंग फते की ता सी आज कल गी दर पादशाह ने अपने जीवन दी दूसरी जंग भी फते कर लई है केंदे पहाड़ी है दो में पास से उंडर गए ने जिड़ा कटपाद चांद कटोचिया हो दा डरेया ही है भी मेरे साथी नो गुरू ने बंदू कदी गोड़ी ना मार देता एदरों पीम चांद वर गे भी अंदरों पैखान लगवे भी इस गुरू नो जितना बड़ा आणिदा जंग जेते हैं सी आज दस्में पाद्शा ने नदाउन दा जंग जेते लिया है इस सारे नो पता लागया भी गुरू बीर बहादर है गुरू महा बली है गुरू महा जोदा है सूर में अपने अपने थामाते दस्में पाद्शा दा जस्त कर रहे ने कीर्थी कर रहे ने वावा कर रहे ने जदो ने राजा पैंड लगाते साथ गुरू माराज जी जंग फते करके पिशा नो हटे अपने डेर्यां चाहे हाना दुश्वन नुप जा आके वाड़ दे वेच जी लकड़ दी वाड़ कीत के विसी किला बनाया से तर्यों देरा जुदार माराई ने अपनी च्छाउनी चाहे डेरा कीता है पलंग ते बिराज जेहाना सूर मैंने नगारें ते चोबा लाईयां ते बड़े खोश होए हाना आप वो अपनी वीर लेके अपने अपने पडामाते आ उत्रे हाना माराई सहीब जी ने अपना टेरा लासन ला ला लिया है उतर राजा पीम चांद भी कुछ दूरी ते जाके अपने अपनी थावां ते उत्रे हान डेरा कीता है और रात नू राम कीता है रात गुजारी है इना नेरास थी नेरियां राता चार रही है असान नेरियों जानता नजर नहीं सियांता बंदा कुछ खान पान करके नंगर परशादा शाथ के अद्धी फाज सौंग गई है अद्धी फाज पहरे ते जाग दी रही है क्योंके लड़ाई रहा हो ला दुश्मन रात नू हमला ना करता वे अद्धी फाज ने राम कीता अद्धी रात ता करते अद्धी रात तो बाद दूजी फाज जागेगी इस तरह आपको अपने देरियां जिस सावता आना उपर दी सुनो होना जिड़ाओ लकड़ा किला उत्ते बन्यान दाउन दा जेदे वेच किरपाल चांद का टोचिया देयाल चांद बिजडवारिया ते अलफ खाज दी फाज जाए देयाल चांद दी गुरू साहब कल गी तर पारशाजी ने मुक्ती कर देती ओदा मार देता गोड़ी देनार पर पाल चांद ते अलफ खाज दोमें के लेवेच रह गे आपस वेच सला कर दे हाना कर पाल चांद का टोचिये ने ते अलफ खाज ने सला कीती फिर उन आपाँ जेत नहीं सकते आपाँ गल्द शेड़ा शेड़ बैठे हां क्योंके सानु अमीद नहीं सी के राजा पीमी चांद गुरू को बेंद सिंग नो आपनी मदते साद लवेगा जे गुरू को बेंद स में पाशा सिरी गुरू गोविन सिंग साब जी आ गए ने इस करके हुन साड़ा कोई चारा नहीं चलना जंग साथों जित्या नहीं जाना उनता इस वारी अलफ खान जी आप पांए किला निच्छड के दोड़ चलिए निकल चलिए एसे वेची साड़ी पलाही है नहीं ता आने आई मौत मारे जावांगे साड़ा सूरमा राजा बिजडवालिया द्याल चंद मारे गया है बड़े बड़े जोदे जंगी शिपाई जरनेल मारे गए हाना गुरू कुब बेंद सेंग बड़ा बड़ा सूरमा है चौन में जोदे यां विच्छों गिन्या जानता कोई दी मदद ते आ गया है जे गुरु ना ना उन्दा फेर असी पीम चांद नू बेख लेंदे गुरु गुबेंद सेंग दी इकको गोड़ी ने उना दा पलड़ा पारी कार देता ते साड़ा सूर मा दे आल चंद साथों खो लेया है जे कल स्वेर होएगी लड़ाई होवेगी दिन चड़ेगा ता गुरु गुबेंद सेंग दिया फोजां पिर्थी चंद दिया फोजां पीम चंद दिया फोजां ते राज राम सेंग जस्त रोटिये दिया फोजां ये सारिया कठिया हो के साड़े ते हला कर देन गीया जादा तर मेनु अमीद है विकल दी लडाई वेचे साधी फौज बहुत मारी जावेगी, हो सकता है साधीया मी जाना चलिया जाना, इन द्याल प्रेजता है पुद बट, उन द्याल चंद दी आस उमीद सी गी वो लड़ता सी, उन काउन लड़ेगा, उन ता सानू तौन आप अगे जाना पवेगा, क्योंके गुरु को बेंद सेंग खोद मैदान वेचे आवडेगा, ते हल चली खलबली मचादवेगा, जे गुरु आगया, ताँ ओ तबाई मचादवेगा, पढथू मचादवेगा, ओ ते सामने कौन खलो वेगा, पीम चांद नाल था सी, ने जेठ लेना सी पर होनो गुरु को बेंद सेंग नाल कौन पूरा उत्रेगा, एस करके खान साब मेरी सरा मनो, बेने आई मौत ना मरिये, अपां लड़ाई चाटके निकल चलिये, जे गुरु ना होया ना, फेर ना नो बेखांगे, एद की गुरु इना दे नाला है, एक वार ये गुरु अनो इना थोड़ा लंबे जान देओ, गुरु वापस चला जावे, फेर आपां बीर रास्ते वेच आके ना ते हला करांगे, और महा जंग जुद करांगे, इना नो जित लवांगे, एक रांग सदा हम तो ही जंग, हाँ है, अलफ कान जी, अस तो अड़ा साड़ा प्यार ह नहीं रहना, हाँ सी एक रास्तो राटे नाड़ रमांगे, कोई किसे तरह दा फरक नहीं पैन देंगे, ए तुसी साड़े थे विस्वास कर लो, इनुके अलफ बात विकुन अलफ खान, यह जदां किरपाल चांद ने गाल कही है, अलफ खान पठान ने सुनी है, अन्य जान उनने उन्हों विचारे आ का रहनु, उन्हों समझ आगी, उन्हों भी दिस्दा प्यासी, विकुर्पाल चांद छीक कह रहा है, उन्हों मौत यह मौत अचारे पासे, आसी गल्ब छेड़ा छेड़ लेया है, क्योंके साड़े दुश्मना दे नाड़, उन्हा दी मदद दे तेरी गुरु गोविन सिंग साहिव जी महराज आ गए हन, साड़े बचन दी हून, कोई आस नहीं है, एक रपाल करन ठीक हैं दा, केक वारी गुरु गोविन सिंग नु वापस जा लेन देओ, लंपे हो लेन देओ, असी फिर हमला करांगे, ते इना नु केर केर के मारांगे इस तरह विषिला करके साढसें के साहरी आ ने विचार करके, छेतीन जाड़ त्यारी कीती है, और एक बंदे नु उच्छी फांडे हुचे टांगो ब्ना के बचा देता है, उच्छी फांडे नु नगारा राख़ देता है, वो बंदे देग के वी तु नगारा वजाही है चली अनु एक है ताभी सारी रात नगारा बजदा रहना चाहिए जद्व रेखें में स्वेयर हूई याइद उस वेड़े नगारा चाट गे तू ही पाज़ जामी तो उस वेड़े नगारा चाड़के जदो सवेड़े पांच-छे बजणगे उदो निकड़ावी उस तो पहला नगारा बांधना करी तांके गुरु गुबेन सेंगनु एप जाओ दे साथियानु फीम चांदनु एप लेखा प्यारा वेखे फोजा जे किले दे अंदर ही है एक है के अल्फ खान ते किरपाल चंद कटोचिया अपनी फोज समेथ कोड़यां ते सवार होके उस नदाउन दे लकड़ दे किले चांँ खिस्क गए हाना करमान वहर निकशी पदहारण चोप चपीते रात नू ए निकड़े हाना कार जान्दे होए नजर नहीं होंदे किना दी आलते होगी किदर नू पाज गई हा नू आद इन्हों सब कर अराम एदर मारा आज दसमें पादशा पहीम चंद राम सिंग जसरो टिया प्रिथी चंद डड़ वालिया इना सार्या ने राम कीता अपने अपने डेरियां वेच ज सवेर होई है नगारा रात बजदा सुनाई देंदा रहा इना नू सारी ये कह रहे सानबी अच्छे तक किरपाल चंद अलफ खान पहाड़ दे उस किले वेची बैठे हान क्योंके नगारे दी अवाज सुनाई दे रही है पर जदों सवेर होई ता वो नगार ची भी अपनी जान लेके दोड़ गया केंदे उनने जागे लोका ने विख्या भाई सारा ही किला खाली पे आ है लकड़े किले वेच जिते कल अलफ खान दा अते करपाल चंद कटोची ये दा दे द्याल चंद बिजडवाडी ये दा दाल सी ओ सारा ही होथों चले पागया है केंदे वेरी अपनी लाज छड़ के बे शर्मा दी तरह चोरा दी तरह पाच गए हान केंदे गा अलफ खान केंदे अलफ खान केंदे अलफ खान चला गया खाना नू नाड लेके ते करपाल चंद पाटोचिये ने भी हांसला ने कीता हो भी निर्किकिया वो मूर्ग गीती गवारां दी तरह पाच गए हान अड़ नहीं सके कल गी तर पाधशा दे सामने सारी पाउच दे जोदे अनू लेके सनब बद बार तीर बार दसमे पाधशा राजा पीम चंद राजा पिर्थी चंद राम से में जिस्वा ज्रू रूटिया सारे राजे कमर कसे करके चस्तर बस्तर सजा के जदों लकड़ दी वाड़ दे निड़े गए ने सारे ने जा के बेखिया वाड़ खाली पई है अब चार की थी है मारा दसमें पाधशा जी ने भी एता काहरा ना टोला सी गा जिड़ा हमारा कल की दर पाधशा रा परताब बेके पाज गए हाना राजा फिल पीम चंद बड़ा खोश होया चलो मेरी जित हो गई है राजा फिल पीम चंद बड़ा परसान होया है खोश होया है नदाउन दे नेड़े सास संग जी पीम चंद ने डेरा कर लेया है मिस चंद होके नदाउन दी थांते च्छोनी पाई है कें दे बड़ा सोना सुंदर दर्या नदी बाग रही है केंदे बड़ा साद निर्मर नीला पानी है जेनों कोई रोक नी सकता पहाडा में चंद वाड़ा खांदी होई ब्यासा नदी आ रही है उदे कंडे उते ए नदाउन दा किला है महराज दसमें पाशा जी उस दर्यादे कंडे ते पड़ां कीता है महराज दी फोजां भी होते उत्रियां ने ते महराज आप भी होते देरा कीता है सारियां च्छाउनियां दे वेचे सारे अंडेरयां वेचे सारे राजयां वेचे सिरी गुर्गोबन संग्दा जास हो रहा है के महराज गरीब नवाज हान सेवकानू मान देन वाले शरनायां दी लाज रखन वाले ते वेरियां देली काड़ा रूप हान एक दिन होर बड़े अराम नारो थे ब्यासा दे कंडे ते रुके हान लंगर परशाद बना के च्छक्या है ते माराज कलगी तर पाद्शा उची थां ते बिराज जे के हान और बड़े द्रखत खड़े हान पहाड़ा दे वेच उचे उचे और बड़ी सोनी नदी जेडी व्यासा है निली पुदा निला जाल है ते बड़ी मानमोनी ओ जगह है उदी माराज सैल कर रहे ने पहाड़ा दी सैल कर रहे ने कई देने ते माराज ने आसन रख्या है डेरा कीता है ते राजया ने भी अपने करामे चर्ण पो आए हैं जेडे राजय दसमें पात्षादे पहला विरूदी बने ओए सान पीम चंद वर गे ओ ने पहने केंदे फिर दे मारा साड़े मेला चर्ण पाओ साड़े किल्या चर्ण पाओ साड़े सेरगाव चर्ण पाओ ते हुन मारा आई ने तरले कड़ दे हान। के साड़े कार चर्ण पाओ के करान। पवित्तर करो अज़ा पीम चंद साड़े करन ने खोश करन दा जतन कर रहा है। आत जोड़ जोड़ के कहन दा मारा आई तो अड़ी किरपा ना जंग जिते हां। नहीं दा मेरी कोई हाल तो नहीं सी। एन्ने दुश्मन चड़के आगए सान। मुगला दी फाओज अलफ खान पठाना दी फाओज लेके आगया सी। मारा आई तुस्य किरपा कीती है मैंनू इस बड़ात तुम बचा लेया है। जिन्ने वेरी सन सारे पह पीत कर देते हां। आप जी तो डरदा मारा आई अलफ खान रात पाज़ गया है। साथ गुरू जी तो अड़ी चाल नहीं चाल सकेया। मारा आई तु अड़े परताप दे नाड़ पजेहन वेरी असी निसी पजा सक दे उनानू तो अड़े तीरा दी करामात है कल की दर पात्षा जी के सत्तां तीरा दे नाड़ तुसी मोर्चा फटे कर लेया है। इस रीत दियोस के तक बिताए। इस तरह साथ संगर जी कही दिन ते आसवेच कहीं बिद्वाना ने सोड़ा के यह सतारा दिन इस तरह दसे ने मारा आज नदावन दे लाकेज गुजार के। गुरकरत अनन्द जाल ताट सोहाई। सो मारा दसमें पात्षा बड़ा सुंदर ब्यासा दे कंड़े ते अनन्द मानिया है। ओ कथा आप जी अगे सर्वन करोगे समेद लिहाई नसमापतिया हे गुबिंद हे गुपाल हे देया प्राण नाथ या नाथ सके हे समराथे प्राण प्राण समरे जी नाथ समरे वी अंहे फाद जाई प्राण प्राण समरे घाए। झाल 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 झाल